सखियों, आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं 4 tucks blouse बिना बेल्ट का। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सखियों, कुछ बहनों को हमने चार्ट दिया है तो ये चार्ट समझ में नहीं आता है, तो इस चार्ट के सहारे हम आपको सिखाने वाले हैं। तो इसमें हम एक साइज ले लेते हैं, जैसे कि हम 32 साइज ले लेते हैं, तो हम 32 साइज का यहाँ पे हम डायग्राम दिखाएंगे आपको। तो देखिए, सबसे पहले तो लंबाई लिया जाता है, तो लंबाई में एक इंच प्लस किया जाता है। पहले हम लंबाई का निशान लगा लेते हैं। जैसे कि अगर आपको लंबाई 32 साइज में तेरह चाहिए तो आपको चौदह लेना है। कितना लेना है? चौदह। तो यहाँ से हम चौदह पे निशान लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे इस प्रकार से आपको चौदह इंच पे निशान लगा लेना है। यहाँ पे हमने चौदह इंच पे निशान लगा लिए। ये लाइन को हम सीधा कर लेंगे। आपको इस प्रकार से लाइन को सीधा कर लेना है। अब देखिए, जो साइज है हमारा, हमने बत्तीस लिया है, तो अभी हम शोल्डर और आर्म होल पे निशान डालेंगे। तो यहाँ पे भी हम शोल्डर आर्म होल में क्या measurement डालना है वो देखेंगे। तो देखिए, बत्तीस का हमें आठवां भाग यूज करना है, तो बत्तीस का आठवां भाग जो है चार इंच है, तो इसमें हम एक इंच प्लस करेंगे, शोल्डर लेंगे। तो चलिए हम शोल्डर पे निशान लगाते हैं। तो यहाँ पे आपको पाँच इंच पे निशान लगाना है। देखिए यहाँ पे ये शोल्डर है हमारा, यहाँ से आपको पाँच इंच पे निशान लगाना है और यहाँ से साढ़े पाँच पे आर्म होल पे निशान डालना है। यहाँ से आपको आर्म होल पे निशान साढ़े पाँच पे डालना है। यहाँ से हमने शोल्डर पाँच और यहाँ से साढ़े पाँच। अभी लाइन को हम सीधा करेंगे। इस प्रकार से आपको लाइन को सीधा कर लेना है। ये देखिए, हमने लाइन को सीधा कर लिए। अब देखेंगे चेस्ट, ये जो हमारा चेस्ट है बत्तीस, तो इसका चौथा भाग लेंगे। तो यहाँ पे चार नंबर दिख रहा है, तो इसका चौथा भाग, तो ये बत्तीस के लाइन में जाएंगे तो चौथा भाग हमारा जो आ रहा है आठ। तो आपका जो भी साइज रहेगा उसका चौथा भाग देखना है। तो जिसका समझो किसी का तीस है, किसी का चौंतीस, किसी का छत्तीस, तो इसका चौथा भाग, उसका मतलब ये जो चौथा भाग हम ले रहे हैं ये फिटिंग होगा, इसके आगे आपको मार्जिन डालना होगा। तो देखिए बत्तीस का चौथा भाग आता है आठ, आठ में हम डेढ़ इंच प्लस करेंगे, साढ़े नौ इंच आपको लेना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ से सबसे पहले हम फिटिंग नाप डालेंगे। बत्तीस का चौथा भाग आता है हमारा आठ, तो हम यहाँ पे आठ इंच पे निशान रखेंगे। या देखिए निशान लगा दिए। इसके आगे आपको डेढ़ इंच पे निशान लगाना है इस प्रकार से। तो हमने एक आठ पे लगाया फिटिंग और डेढ़ पे लगाया जो मार्जिन, यहाँ पे हो गया। देखिए अब इसमें हम देखेंगे कमर, तो इसमें कमर का भी measurement आपको मिल जाएगा।
तो जैसे कि हमारा बत्तीस का चेस्ट है तो कमर हमारा है अट्ठाईस तो अट्ठाईस का चौथा भाग जाएँगे। ये देखिए चार नंबर है, इसका अट्ठाईस का चौथा भाग कितना आ रहा है? सात। तो जो बहने को हमने चार्ट दिया है तो इस प्रकार से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सात आ रहा है तो यहाँ पे हम सात पे निशान डालेंगे। तो कमर का चौथा भाग हो गया सात। अब उसमें हम एक इंच मिलाएँगे टक्स जो लगाते हैं तो यहाँ से हम लेंगे आठ। तो यहाँ पे आपको आठ इंच पे निशान लगाना है, इसके आगे आपको डेढ़ इंच का, ये देखिए। अब ये लाइन को हम सीधा कर लेंगे इस प्रकार से। अब देखिए ये लाइन को हम यहाँ से मार्जिन लाइन है, ये हमारी फिटिंग लाइन है इस प्रकार से। अब यहाँ पे हमें बैक पार्ट है हमारा, डेढ़ इंच की गोलाई देना है, तो हमारा यहाँ पे डेढ़ इंच आ रहा है, तो यहाँ पे आपको गोलाई देना है, ठीक है। तो हम पहले गोलाई दे देते हैं। पेपर को हम अपने तरफ घुमा लेंगे। ध्यान देना है जहाँ पे हमारी ये फिटिंग आती है यहाँ से आपको इस प्रकार से गोलाई का निशान देना है। ये देखिए जहाँ पे आपकी फिटिंग के निशान आ रहे हैं यहाँ पे आपको गोलाई देना है, तो हमने यहाँ पे गोलाई दे दी है। अब देखिए अब यहाँ पे शोल्डर, हमें शोल्डर कितना चाहिए। अब ये जो पैटर्न हम आपको बता रहे हैं डीप गले का पाँच इंच हमने शोल्डर रखा है, तो यहाँ से आपको ये जो शोल्डर पट्टी है ढाई इंच पे तैयार चाहिए तो आपको तीन इंच पे निशान लगाना होगा। तो हमने यहाँ पे तीन इंच पे निशान लगा दिए। अब आपको कितना तैयार गला चाहिए उसे आधा इंच बढ़ा के लेना है। जैसे कि हमें दस पे तैयार चाहिए तो आपको साढ़े दस पे निशान लगाना है इस प्रकार से। और यहाँ से कितना ब्रॉड चाहिए उस हिसाब से आप ले सकते हैं, तीन, साढ़े तीन, सवा तीन जैसे। तो हमने यहाँ पे सवा तीन पे निशान लगाए हैं। आपको जितना ब्रॉड चाहिए उस हिसाब से आप लगा सकते हैं निशान। ये देखिए तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे निशान लगा दिए और यहाँ पे सवा तीन और दो को हम इस प्रकार से क्रॉस में मिला देंगे। ये देखिए अब इसमें आपको गोलाई का शेप देना है। तो देखिए इस प्रकार से हम गोलाई का शेप देंगे। तो हमने गोलाई का शेप दे दिए और यहाँ से आपको पाव इंच को क्रॉस में लेना है। ये देखिए इस प्रकार से। अब देखिए यहाँ पे जो हम टक्स लगाते हैं तो इसका हाफ कर लेना है। तो यहाँ पे आठ इंच है, आठ का हाफ हो गया हमारा चार, तो चार पे आपको निशान लगाना है और ऊपर भी चार इंच पे निशान लगाना है आपको। ये देखिए इस प्रकार से। अब ये लाइन को हम सीधा कर लेंगे, आपको इस प्रकार से सीधा कर लेना है। अब यहाँ पे आपको आधा इंच इधर, आधा इंच इधर, दोनों को आपको यहाँ पे इस प्रकार से लाइन को खींच लेना है। तो आपको आधा आधा इंच का टक्स देना है।
तो जो हमने आधा आधा इंच का टक्स दिया तो हमारा यहाँ पे एक इंच ऐड हो गया, क्योंकि हमने एक इंच पहले से ऐड किए थे आठ। तो हमारा कमर कितना है? अट्ठाईस का चौथा भाग सात आता है। तो ये टक्स लगने के बाद हमारा यहाँ पे सात पे फिटिंग आएगा परफेक्ट। तो हमने जो साइज़ बताया है बत्तीस साइज़ का, तो हम यहाँ पे बत्तीस नंबर डालेंगे। अब इसको हम कट करके निकालेंगे बैक पार्ट, फिर इसके बाद हम front part बनाएँगे। तो देखिए हमने बैक पार्ट cutting कर लिए हैं। अब इसको ही रख के हम front part निकालेंगे। देखिए इसको हमने यहाँ पे रख लिए और इसे सेम आपको पूरा ड्रॉ कर लेना है निशान। ये देखिए इस प्रकार से आपको रखना है। देखिए बैक पार्ट से आपको यहाँ से आधा इंच बढ़ाना है नीचे की तरफ। आपको यहाँ पे आधा इंच बढ़ा लेना इस प्रकार से, और यहाँ से लंबाई में आधा इंच बढ़ाना है और आपको चौड़ाई में आधा इंच बढ़ाना है। ये देखिए यहाँ से हम आधा इंच यहाँ पे बढ़ा लेंगे इस प्रकार से। अब ये लाइन को हम सीधा करेंगे जो हमने आधा इंच मार्जिन बढ़ाए हैं। ये देखिए बैक पार्ट से आपको front part निकालना है तो इस प्रकार से आधा इंच आपको मार्जिन बढ़ाना होगा। अब ये लाइन को हम इस प्रकार से सीधा कर देंगे। ये देखिए तो हमने आधा इंच लिए और आपको यहाँ से भी आधा इंच लेना है नीचे की तरफ से और यहाँ पे साइड से इस प्रकार से आधा इंच बढ़ा लेना है। ये देखिए तो हमने बढ़ा लिए और ये जो आर्म होल का निशान है सेम इसी प्रकार से आपको ड्रॉ करना है। ये देखिए इस प्रकार से हमने ड्रॉ कर लिया। अब ये पार्ट को हम हटा देंगे क्योंकि इसका काम हो गया। अब हम इसमें front part निकालेंगे। तो देखिए जैसा हमने यहाँ पे रखा था शोल्डर, शोल्डर हमने कितना रखा था तीन इंच, तो आपको यहाँ से तीन इंच पे शोल्डर का निशान लगाना है। ये देखिए इस प्रकार से। अभी हमारा front part है तो यहाँ पे आपको छः इंच गला निकालना है। कितना निकालना है? छः इंच। तो हमने यहाँ पे छः इंच पे निशान लगा दिए और यहाँ से हमें ढाई इंच पे निशान लगाना है। चौड़ाई में इस प्रकार से ढाई लेना है, लंबाई में छः लेना है। अब इसको हम ऐसा बॉक्स बना लेंगे इस प्रकार से। तो हमने इसको बॉक्स बना लिए, ये देखिए। अब इसको हम यहाँ पे गोलाई का शेप देंगे। ये हमारा आगे का गला है। तो देखिए इस प्रकार से गोलाई लेते हुए हमें इसमें मिला देना है। तो हमने यहाँ पे निशान लगा दिए। अब यहाँ पे बारी आती है यहाँ पे टक्स लगाने की। तो हम टक्स कैसे लगाएंगे, अब हम फिर चार्ट का सहारा आपको लेके बताएंगे। देखिए बत्तीस का आठवां भाग यूज़ करना है। तो हमारा ये जो नंबर है बत्तीस है, इसका आठवां भाग आ रहा है चार। अब चार में आपको माइनस आधा इंच करना है, चार इंच में माइनस आधा इंच करना है, तो कितना आएगा हमारा साढ़े तीन इंच आएगा। तो यहाँ से हमें साढ़े तीन पे निशान लगाना है। तो हमने यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे निशान लगा दिए हैं। अब आपको यहाँ से चार इंच लेना है, मतलब बत्तीस का आठवां भाग पूरा लेना है। जब हम चौड़ाई में लिए तो आधा इंच माइनस कर दिए, अब हम यहाँ पे फुल लेंगे पूरा आठवां भाग, यानी हमारा चार इंच आएगा। तो आपको यहाँ पे चार इंच पे निशान लगा लेना है इस प्रकार से। और सबसे पहले यहाँ पे हम डेढ़ इंच की मार्जिन दे देंगे। ये देखिए यहाँ से आपको डेढ़ इंच की मार्जिन दे देना है। अब ये लाइन को हम सीधा कर लेंगे इस प्रकार से, ठीक है। अब यहाँ पे आपको आधा आधा इंच का मार्जिन देना है। ये हमारा छोटा साइज है बत्तीस का है, तो आपको आधा आधा इंच देना है। जैसे चालीस बयालीस का हुआ तो आपको पौने एक इंच लेना है। ये देखिए हमने यहाँ पे आधा आधा इंच का मार्जिन दिए हैं और यहाँ से आपको इस प्रकार से क्रॉस में निशान लगाना है। तो ये हमारा हो गया मेन टक्स। अब इस यहाँ से बाकी हमारा तीन टक्स लगेगा। तो देखिए ये जो हमने मेन टक्स लगाया था इसी प्रकार से अब हम तीनों टक्स लगाएंगे। तो यहाँ से ऐसा क्रॉस में लेना है आपको, ऐसा क्रॉस में आपको डेढ़ इंच लेना है। जब हमारा हमारा बड़ा साइज़ होता है तो हम दो इंच लेते हैं। अभी हमारा एक ऐसा बत्तीस साइज़ का है तो हमें यहाँ से डेढ़ इंच लेना है। अब देखो यहाँ से हमने डेढ़ लिए, अब यहाँ से भी आपको डेढ़ लेना है इस प्रकार क्रॉस में। ये देखिए डेढ़, अब यहाँ से भी अपना डेढ़ आएगा। ये देखिए अब यहाँ से आपको देखिए यहाँ से आपको तीन इंच पे निशान लगाना है। ये देखिए यहाँ से आपने तीन लिया, अब इसको हम क्रॉस में मिला देंगे ऐसा, ये क्रॉस में मिलाना है और इसको आपको यहाँ से पाव पाव इंच का शेप देना है। ये देखिए पाव इंच, अब ये हमारा आर्म होल में मिलेगा इस प्रकार से। अब देखिए एक बार हम आपको समझाना चाहेंगे। देखिए तभी जैसे कि हमने जो इस पार्ट से बैक पार्ट से हमने आधा इंच यहाँ पे बढ़ा के लिए थे, तो जब हमारा यहाँ पे पाव पाव इंच दबेगा तो हमारा यहाँ पे आधा इंच एडजस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे जो लंबाई में हमने लिया था आधा इंच बढ़ा के, यहाँ पे आपको पाव पाव इंच का टच दबाना है, तो ये हमारा बरोबर हो गया। जैसे कि हमने मार्जिन दबाएंगे उतना हमने ऐड कर लिए। तो इस प्रकार से आपको टक्स का निशान लगा लेना है, बहुत आसान है। यहाँ पे हम नंबर डाल देंगे बत्तीस। अब इसको हम कटिंग करके निकालेंगे।
अब देखिए यहाँ पे हमने कटिंग करके निकाल लिए। अभी यहाँ पे हमें आधा इंच का शेप देना है। देखिए जैसे कि हमने बैक पार्ट का पूरा निशान लिए थे, अब यहाँ पे आपको यहाँ से जहाँ पर आपकी फिटिंग के निशान आती है यहाँ से ऐसा आधा इंच का शेप देना है आपको, इस प्रकार से मिला देना है, क्योंकि हमारा यहाँ पे front part में आधा इंच रहता है। ये देखिए अब इसको आपको इस प्रकार से गोलाई देना है। अब यहाँ से हम देखिए इस प्रकार से आपको गला कटिंग करना है। जब हम गला कटिंग के मार्जिन डालते हैं तो आपको छः इंच पर डालना है। आपका बटन पट्टी कितना है उसके बाद निशान लगा के आप और मतलब बाद में शेप दे सकते हैं। पहले आपको छः इंच पे ही कटिंग करना है। और एक चीज़ बात, जब हम डायग्राम तैयार करते हैं तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से फोल्ड करके ये देखिए ऐसा फोल्ड फोल्ड कर देना है। और यहाँ पे जो अपना ये निशान हमने लगाया था ये कट करना है आपको। देखिए इस प्रकार से आपको कट करना है। तो जब हम कपड़े पर रखेंगे तो इस प्रकार से अगर निशान लगाएंगे तो हमारा नीचे छप जाएगा। इसी प्रकार से आप तीनों में कट लगा लेना है इन तीन tucks में, और आपको ये यहाँ से भी एक कट लगा लेना है। ये देखिए इस प्रकार से हमने कट लगा लिए। जब हम कपड़े पे रखेंगे तो यहाँ पे कट लगाना, यहाँ पे निशान लगा देंगे यहाँ पे, और ये जैसे हमने एक आपको यहाँ पे कट बताया, इसे आपको तीनों कट लगा लेना है। तो जब आप यहाँ से टक लगा लेंगे tucks ये निशान, तो इसको उठाएंगे तो कपड़े पे आपको आसानी हो जाएगा ऐसा tucks लगाने में। तो ये हमारा हो गया front part. अब हम देखेंगे आस्तीन। तो देखिए हमें आस्तीन बनाना है अभी, तो आपको लंबाई जितना चाहिए उसमें प्लस एक इंच ऐड करना है। अगर अस्तर का blouse है, अगर बिना अस्तर का है आपको डेढ़ इंच। तो हमें यहाँ पे साढ़े पाँच इंच तैयार चाहिए, तो हमने यहाँ पे साढ़े छः इंच लिया है। ये देखिए, तो इस प्रकार से आपकी लंबाई हो गई। अब यहाँ से हमें शेप देना है, तो यहाँ पे हमें ढाई इंच का शेप देना है। कितना? ढाई इंच का। तो इस प्रकार से आपको निशान लगा लेना है। तो ऊपर से नीचे हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। अब ये लाइन को आपको सीधा करना है, इस प्रकार से लाइन को आपको सीधा कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अभी हमने कटिंग किया तो आपको बैक पार्ट लेना है। ये देखिए बैक पार्ट, तो हमारा जो sleeves कम ज़्यादा होता है वो नहीं होगा अगर आप measurement करेंगे। तो अभी हमें इसकी गोलाई नापना है, तो इसी प्रकार से हम measurement इसमें डालेंगे। देखिए यहाँ से आपको इंच टेप रखना है और इसका ऐसा इस तरफ से घुमा के गोलाई डालना है। तो ये कितना आ रहा है? साढ़े सात इंच आ रहा है। तो आपको इस कॉर्नर से साढ़े सात पे निशान लगाना है। ये देखिए साढ़े सात हमारा कहाँ पे आ रहा है? यहाँ पे आ रहा है। तो इस प्रकार से निशान लगाना है। फिर से एक बार हम दिखाएंगे आपको इसमें।
इस प्रकार से गोलाई आपको नापना है। मार्जिन जहाँ आप, आपका ये फिटिंग है वहाँ तक नापना है, साढ़े सात। तो हमने साढ़े सात नापा। अब इसको आपको यहाँ से ऐसा क्रॉस लाइन डालना है, इस कॉर्नर से क्रॉस लाइन डाल दिए हम। अब इसका आपको सेंटर लेना है, तो हम सेंटर कैसे लेंगे, यहाँ से साढ़े सात का हाफ करेंगे, इस प्रकार से हाफ करना है। तो देखिए यहाँ से आपको आधा इंच लेना है, बैक पार्ट में आपको आधा इंच लेना है, इस प्रकार से आधा इंच, ठीक है। अब इसका हमें हाफ करना है, इसका हाफ यहाँ करेंगे, यहाँ हमारा पाव इंच आएगा, ज़्यादा नहीं पाव इंच आएगा। अब इसको हमें शेप देना है, तो हम शेप कैसे देंगे, देखिए इस प्रकार से गोलाई देते हुए हमें यहाँ मिलाना है, यहाँ से डेढ़ इंच छोड़ के इस प्रकार से हमने यहाँ पे दे दिए। अब हमें यहाँ पे front part में भी शेप देना है, तो यहाँ से इस प्रकार से निशान लेते हुए हमें यहाँ पे मिला देना है इस प्रकार से, ठीक है। अब इसके आगे हम डेढ़ इंच का मार्जिन रखेंगे, डेढ़ इंच मार्जिन। अब आपका बॉटम कितना है वो देखेंगे, जैसे कि बत्तीस का चेस्ट है तो बॉटम अपना साढ़े पाँच आएगा, साढ़े पाँच भी आता है, छः भी आता है, जैसा जिसका रहेगा उसका हाफ लेना है। तो हमने यहाँ पे साढ़े पाँच लिया और इसके आगे डेढ़ इंच, ये देखिए। अब इस निशान को हम इसमें मिलाएंगे। अब ये जो हो गया हमारा फिटिंग हो गया इस प्रकार से, और ये हमारा मार्जिन इस प्रकार से देखिए। अब इसको हम कटिंग करेंगे इस प्रकार से गोलाई देते हुए हमें। तो देखिए यहाँ पर आपकी फिटिंग आ रही है, यहाँ पर आपकी मार्जिन है। अब इसको हम खोल लेंगे क्योंकि हमें front part में निशान लगाना है, front part में शेप देना है। तो इस प्रकार से गोलाई का शेप आपको दे देना है, ये देखिए। तो देखिए हमारा यहाँ पे इतना हमने शेप दे दिया है। अब इसको आपको इसमें मिलाना है, फिर हम दिखाएंगे आपको। देखो ये बैक पार्ट है, यहाँ से आपको इस कॉर्नर से लेके, बोलते हैं ना हमारा आस्तीन बढ़ गया, कम पड़ गया, तो ये क्यों, इसको आपको measurement अच्छे से करेंगे तो आपका कम ज़्यादा नहीं होगा। इस प्रकार से आपको गोलाई देते हुए इस प्रकार से, ये देखिए परफेक्ट आया। इसी प्रकार से एक बार फिर हम दिखा रहे हैं आपको, यहाँ से ऐसा रख के गोलाई देखिए आप आराम से, ये देखिए। तो इस प्रकार से अगर measurement करते हैं तो आपका ये परफेक्ट आएगा। तो आस्तीन आप इस प्रकार से कटिंग कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमने सीखा 4 tucks blouse. देखिए ये हमारा फ्रंट है, और ये हमारा बैक है और यहाँ पर हमारा ये sleeves है। क्यों आज की वीडियो में हमने सीखा 4 tucks blouse का डायग्राम पेपर पे। तो सखियों, इसी प्रकार से आप भी कटिंग कर सकते हैं। जिन बहनों को समझ में नहीं आया है वो बहनें हमें कमेंट करके ज़रूर पूछें, हम आपके कमेंट का जवाब ज़रूर देंगे। समझे, सीखे, सफल बने। मिलते हैं अगले क्लास में।